Hello friends, welcome back to current affairs funda. और आज हम डिस्कस करेंगे द हिंदू के जो Current Affairs के एमसीक्यूज हैं उनका नेक्स्ट पार्ट, जहां पे हम डिस्कस करने वाले हैं 3 और 4 जून के best questions. Okay, so let's get started. और प्लीज़ इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आप सारे क्वेश्चंस को अच्छी तरह समझ सकें। So let's get started. सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन है, recently another cyclone hit in one of this Indian state. ठीक है, इससे पहले अम्फन आया था और अब एक और साइक्लोन आ गया है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे उसका नाम बताना है, you have to identify his its name. Okay, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो option number A, Nisarga. Okay, basically ये जो साइक्लोन है ये मुंबई में हिट किया है और मुंबई और गुजरात का जो रीजन है, ठीक है, जो वेस्ट वेस्टर्न रीजन है, यहाँ पे ये वाला, ये पूरा पार्ट और ये गुजरात वाला पार्ट यहाँ पे है। बेसिकली इसका ओरिजिनेशन अरेबियन सी से हुआ था। ठीक है, अगर थोड़ा बहुत अगर आप समझते हैं ज्योग्राफी को तो यहाँ पे एक लो प्रेशर क्रिएट हुआ होगा और यहाँ पे हाई प्रेशर होगा अरेबियन सी में, तो यहाँ से ये पानी और मॉइस्चर उठा के ये यहाँ पे लाएगा, क्योंकि high pressure always moves towards low pressure. Okay friends, तो ऐसी कुछ सिचुएशन हुई होगी तब जाके ये साइक्लोन यहाँ पे आया होगा। तो इस साइक्लोन से बचने के लिए महाराष्ट्र और गुजरात की गवर्नमेंट ने पहले से स्टेप्स उठा लिए थे। ठीक है, वहाँ पे इवैक्यूएशन और प्रिकॉशनरी मेजर्स चलाए जा रहे थे और उन्हें रेड अलर्ट पे भी काफ़ी समय पहले से, 2-4 दिन पहले से आईएमडी के वार्निंग्स के बाद वहाँ पे डाल दिया था और फिर एनडीआरएफ की टीम्स भी वहाँ पे पहुँचा दी गई थी और सेंट्रल से जितनी मदद हुई वो वहाँ पे हो सकी। ओके, तो बेसिकली ये जो साइक्लोन है ये अभी हिट किया है। ठीक है, और अब ये बोला जा रहा है कि इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं हो सकता है वो थोड़ा कम हो जितने इफ़ेक्ट्स अम्फन से हुए थे, जो कि कुछ दिन पहले वेस्ट बंगाल और उड़ीसा के क्षेत्र में आया था। Okay, which was on east side and this one is in west side. Okay friends, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर है, आपसे यहाँ पे नाम पूछा जा सकता है उस पर्टिकुलर साइक्लोन का। तो फ्रेंड्स आप सारे वीडियोस आई बटन पर क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state slash UT announced an app to see vacant beds in hospital for COVID-19 patient। तो यहाँ पे ये पूछ, पूछ रहा है ये क्वेश्चन कि हाल ही में कौन से राज्य या फिर यूनियन टेरिटरी में एक अपना खुद का एक ऐप लॉन्च किया है जहाँ पे खाली जो बेड होते हैं हॉस्पिटल में, अगर किसी हॉस्पिटल में खाली बेड है तो वो देखे जा सकते हैं फॉर कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स। ओके, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो option number A, New Delhi. तो न्यू दिल्ली ने इस ऐप को लॉन्च किया है। तो कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो बेसिकली जो स्पाइक हो रहा है केसेस में, जो न्यू दिल्ली और एनसीआर का रीजन है, तो वहाँ पे जो न्यू दिल्ली की सरकार है, आप गवर्नमेंट, उन्होंने ये डिसाइड किया था कि अब मतलब एक ऐप लॉन्च किया जाए। तो उन्होंने गवर्नमेंट ने एक ऐप लॉन्च किया जहाँ पे information of vacant beds in city hospital ये बताएगा। ठीक है, बट क्या हो रहा है अब इस, इस ऐप के अंतर्गत जितनी इन्फॉर्मेशन बताई जा रही है ये थोड़ा मिस मैने मिस मैनेजमेंट हो रहा है इस पर्टिकुलर ऐप के अंतर्गत के इन्फॉर्मेशन का। ओके, तो यहाँ पे ये कहना है कि मतलब जो कंप्लेंट लॉन्च की गई कि हॉस्पिटल रिफ्यूजेस एडमिशन, तो ये सीएम ने ये कहा है कि जो पहले कंप्लेंट्स थी वो भी लॉन्च की जा रही थी कि अब हॉस्पिटल्स मना कर रहे हैं, ठीक है। तो अब इन्होंने ऐप लेके आए हैं कि अब उस ऐप के अंतर्गत अगर आप देखेंगे किसी पर्टिकुलर हॉस्पिटल ए बी सी में अगर बेड्स खाली हैं तो वो आपको फ्रंट में मना नहीं कर सकते, और अगर आप मना करेंगे तो गवर्नमेंट ऑफ द डे और गवर्नमेंट वहाँ की उस पर्टिकुलर स्टेट की लायबल होगी इन सारे इंसिडेंट्स के लिए। ओके, बट इससे इस पर्टिकुलर ऐप के रिलेटेड भी मतलब इसके जो इशू हैं वो भी सामने आ रहे हैं कि ठीक से वर्क नहीं कर रहा और मिस इन्फॉर्मेशन दे रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे ए न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following drug, मतलब कौन सा ऐसा ड्रग है हाल ही में जिसने अपना टेस्ट क्लियर कर लिया है फॉर इमरजेंसी यूज, मतलब इमरजेंसी सिचुएशन में इसका यूज किया जा सकता है फॉर कोविड नाइन्टीन केसेस। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number A remdesivir. Okay, remdesivir basically एक एंटीवायरल ड्रग है, ठीक है, जिसने क्लियर कर लिया है for treatment of COVID nineteen patients under emergency uses. ये किस किसका कहना है? यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री का कहना है। ओके, तो ministry denies under reporting COVID nineteen deaths, और मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि मतलब अब कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि जो मिनिस्ट्री है वो मतलब अंडर रिपोर्ट कर रही है। अंडर रिपोर्ट किसको कर रही है? जो डेथ केसेस होते हैं उसको अंडर रिपोर्ट कर रही है कि अगर मान लीजिए सौ लोगों की डेथ हुई है ड्यू टू कोविड तो they are reporting approx fifty और सिक्सटी और सेवेंटी, ठीक है, they are not reporting exact numbers which is denied by the ministry that they are responding और they are reporting the exact numbers which are being dead by this pandemic. Okay, so यहाँ पे मिनिस्ट्री का ये कहना है साफ साफ अक्षरों में ये और क्लियर कर रहा है कि वो ऐसी कोई भी अंडर रिपोर्टिंग नहीं कर रहे हैं, और साथ ही साथ एक पर्टिकुलर ड्रग को भी अब इमरजेंसी यूज़ के लिए यहाँ पे मतलब टेस्ट क्लियर कर लिया है उस पर्टिकुलर ड्रग ने। ओके, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है रेमडेसिविर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following institutions approves MSP. MSP का यहाँ पे जो फ्रेंड्स फुल फॉर्म होता है वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है, जो कि सेवरल क्रॉप्स के लिए भारत में दिया जाता है, ठीक है। अब फ्रेंड्स इसके बारे में कॉन्टेक्स्ट देने से पहले थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। बेसिकली एमएसपी जो होता है वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है। ये बेसिकली इसलिए बनाया गया था, इसलिए निकाला गया था। इसके एक फ़ायदे भी हैं और एक नुकसान भी है। तो पहले फ़ायदे देख लेते हैं। फ़ायदे ये थे कि भारत जब आज़ाद हुआ था तो बहुत ही ज़्यादा मतलब यहाँ भुखमरी और फिर मतलब खुद ही सेल्फ रिलायंट नहीं थे, मतलब किसके लिए, खाने से, ओके, मतलब फूड ग्रेन से। तो क्या हुआ, एक एमएसपी का कॉन्सेप्ट निकाला गया जहाँ पे ये बोला गया कि सरकार द्वारा किसी भी सीजन से पहले, चाहे वो खरीफ हो चाहे वो रबी सीजन हो, उससे पहले एक पर्टिकुलर सीरियल के लिए एक अमाउंट बता दिया जाएगा कि हम आपको इतने पैसे देंगे पर क्विंटल, ठीक है। तो क्या होता था, जो फार्मर्स होते थे वो निश्चिंत होकर उस पर्टिकुलर क्रॉप को मतलब उगाते थे या उसको हार्वेस्ट करते थे, ठीक है। तो इसी के कारण जो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था उसमें भारत एक सेल्फ रिलायंट कंट्री बना, जहाँ पे वो अपने फूड ग्रेन्स के लिए मतलब किसी के सामने उन्हें हाथ नहीं फैलाना पड़ता था। जैसा कि आपने अगर हिस्ट्री पढ़ा है तो एक पीएल 480 नाम का एक प्रोग्राम था जिसके तहत भारत ने यूएस से भी फूड ग्रेन्स या फिर वीट को एक्वायर किया है या इंपोर्ट किया है। ओके, ये तो हुआ इसका एडवांटेज। अब इसके कुछ डिसएडवांटेज भी थे। डिसएडवांटेज ये थे कि ग्रीन रेवोल्यूशन कुछ ही क्रॉप्स पे जाके मतलब थम गया, जहाँ पे वीट एंड राइस को ज़्यादा महत्व दिया गया, ठीक है, और वीट एंड राइस को ही सारे फार्मर्स ग्रो करना मतलब ही उचित समझते थे क्योंकि इससे एमएसपी वो अर्न कर सकते थे। ओके, बट यहाँ पे जो एमएसपी का कॉन्टेक्स्ट है वो ये बोला जा रहा है, या ये एमएसपी अपने आप में ऐसा होते आया है कि एक समय समय आ-, समय समय पे ये बोला जाता है कि एमएसपी कम दी गई या एमएसपी ज़्यादा दी गई है, जो इतना मिनिमम सपोर्ट प्राइस देना चाहिए था, जितना प्राइस उसकी लागत में लगा वो उतना रिकवर नहीं कर पाया फार्मर्स, ठीक है। अब इसका कॉन्सेप्ट ये होता है कि यहाँ पे फार्मर्स को सुनिश्चित कराना कि अगर मान लीजिए कोई नेशनल कैलामिटी आती है या फिर फ्लड आते हैं या फिर मतलब सूखा पड़ता है, तो उस कंडीशन में उस पर्टिकुलर एरिए पे जो भी मतलब उगाई हुई थी वो सरकार ही लेगी, ठीक है, और उसके आपको रिम्यूनरेशन जो प्राइजेस हैं वो भी दिए जाएँगे, ठीक है। तो बेसिकली, अ, जो एमएसपी है उससे काफ़ी रियायत देने की बात कही जाती है और कही जा रही है काफ़ी सेंस में अच्छा भी है और कुछ सेंस में ये बुरा भी है, ठीक है। इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है which of the following institution, कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो अप्रूव करता है इसको, ठीक है, इसको देता कोई और है, यानी एमएसपी इतनी होनी चाहिए बताता कोई हो, मगर इसमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है अप्रूव कौन करता है, तो देता है CACP, ठीक है, committee on agriculture cost and prices. यहाँ पे बताता है कि इस पर्टिकुलर सीरियल या इस पर्टिकुलर क्रॉप के लिए इतना एमएसपी होना चाहिए, बट जो अप्रूव करता है वो करता है cabinet committee on economic affairs, ठीक है, ये इसको अप्रूव करते हैं। तो करेक्ट आंसर है A, cabinet committee on economic affairs. तो कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। पल्सेस ऑयल सीड्स में मतलब शार्प हाइक हुई है, क्योंकि बेसिकली ये होता है कि जो इंडिया है वो बहुत सारे पल्सेस और ऑयल सीड को इंपोर्ट करता है दूसरे नेशन से, जस्ट बिकॉज कि यहाँ पे उतना, अ, उत्पाद होता नहीं है, ठीक है, उत्पाद नहीं होता है, इसलिए ये इसको इंपोर्ट करते हैं। बट यहाँ पे मतलब ये इसलिए हाइक कर रहे हैं ताकि अब इसको फार्मर्स ग्रो करें और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करें और थोड़ा डाइवर्स हों, ठीक है, rather than always growing wheat and rice, थोड़ा डाइवर्ट हों, ठीक है, डिफरेंट क्रॉप्स पे। तो यहाँ पे अलग-अलग, अ, जो क्रॉप्स हैं उसके लिए यहाँ पे पर्टिकुलर पर क्विंटल के प्राइजेस यहाँ पे दिए हैं। तो पर्टिकुलरली यहाँ पे जो पूरा मतलब एक मोटो होता है वो ये होता है कि सेल्फ रिलायंट होना चाहिए फूड मतलब फूड ग्रेन्स में किसी भी देश को। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following state has witnessed the death of the pregnant elephant after consuming pineapple filled with explosive. तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स दिए गए, ठीक है, सभी लोगों ने इसकी निंदा करी है। ओके, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है केरला। बट यहाँ पे जो पर्टिकुलर डेथ हुई है उसके बाद वहाँ के लोगों का ये कहना है कि वो जो ये पाइनएप्पल में एक्सप्लोसिव लगा रहे थे वो उस पर्टिकुलर एलिफेंट के लिए नहीं हुआ था, वो एक एक्सीडेंटली उस एक्सीडेंट एलिफेंट ने उसे कंज्यूम कर लिया। ओके फ्रेंड्स, तो ठीक है अगर वो कह रहे हैं ऐसा, लेकिन फिर भी ये बहुत ही निंदनीय है, rover death of pregnant elephant in Kerala. तो यहाँ पे ये कहा गया है कि वो उस पर्टिकुलर एलिफेंट के लिए नहीं था, it was my mistake मिस्टेकनली हुआ, ठीक है, जो उस पर्टिकुलर एलिफेंट ने यहाँ पे कंज्यूम कर लिया और फिर वो जाके एक रिवर में जाके गिर गई। ओके, और उनके जो मतलब पेट है उसके में एक उनका एक बच्चा भी था। ओके, तो ये काफ़ी निंदनीय है और इसमें मतलब पूरे देश से काफ़ी मतलब रिपरकशंस आए, ठीक है। और इस, इस इससे मतलब सब सबने नकारा है कि ऐसे कोई भी मतलब ट्रैजिक इंसिडेंट्स खासकर उनके ऊपर नहीं होना चाहिए जो कि एनिमल्स हैं, बेजुबान जानवर हैं, उनके ऊपर नहीं होना चाहिए। प्लस इस पे स्ट्रिंजेंट एक्शन और इसकी जो मतलब इसकी अभी वो चल रही है जांच पड़ताल और आने वाले समय में बहुत ही कड़े एक्शन लिए जाएंगे, ये भी कहना है केरला की जो गवर्नमेंट है उनका। ओके, तो ये काफ़ी निंदनीय है, ऐसा नहीं होना चाहिए, किसी भी देश में नहीं होना चाहिए। जस्ट बिकॉज कि वो एनिमल्स है तो उसका मतलब ये नहीं आप उनके साथ मतलब कैसा भी मजाक करें। जैसे कि एक ह्यूमन की लाइफ होती है उसी प्रकार एनिमल की भी लाइफ होती है। They are enjoying in their own comfort as we are enjoying in ours. Okay friends, so this should not be repeated, at least should not be repeated. Okay, next question है, रिसेंटली इंडिया इंडिया ने इंक किया है एमओयू। एमओयू का फुल फॉर्म होता है memorandum of understanding for environment cooperation, मतलब एनवायरनमेंट में कोऑपरेशन मतलब कोऑपरेट करेंगी ये दो कंट्री, ठीक है। तो किसके साथ किया है यहाँ ये पूछ रहा है इस क्वेश्चन में, तो इंडिया ने किया है किसके साथ, भूटान के साथ। तो इसका कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। रिसेंटली इंडिया ने इंक किया है एमओयू फॉर एनवायरनमेंट कोऑपरेशन, ठीक है। ये यहाँ पे सॉरी कॉर्पोरेशन लिख दिया है, इसका जो वो होना चाहिए था ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, कोऑपरेशन होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ पे क्या करेंगे, ये मतलब जो एयर से लेके वेस्ट केमिकल मैनेजमेंट से रिलेटेड, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड और ऐसे करके मतलब ये एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे आने वाले दस सालों में, आने वाले दस सालों तक, ठीक है। जहाँ पे ये बेसिक्स ऑफ इक्विटी, रेसिप्रोसिटी, ठीक है, और म्यूचुअल बेनिफिट्स देखेंगे कि एक दोनों कंट्रीज को होना चाहिए, जहाँ पे मैनेजमेंट और प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट को तवज्जो दिया जाएगा। तो ये साइन किया गया है भारत और भूटान के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently which of the following Indian port, मतलब हाल ही में कौन से ऐसे तटीय को, भारतीय तटीय तटीय पोर्ट को, ठीक है, ये मतलब नेम किया है after the founder of Jansangh. Jansangh के जो फाउंडर थे, जो बाद में जाके बीजेपी बना जनसंघ, ठीक है, पहले जनसंघ था फिर बाद में इसका नाम बीजेपी पड़ा। ओके, तो जिनका नाम है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो option number B, Kolkata port. तो कोलकाता पोर्ट को रीनेम कर दिया है किसके नाम से, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम से। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following names mentioned in the constitution of India, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में मतलब हमारी कंट्री जो है इंडिया, उसके लिए कौन कौन से नाम मेंशन किए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है, सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे जो मतलब एक ऑप्शन गलत लिख दिया है, ओके, तो यहाँ पे होना था इस पर्टिकुलर ऑप्शन को both A and B. Okay, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है Option number D both A and B. ठीक है, तो इंडिया भी है और भारत भी है, ये दोनों नाम मेंशन किए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में। ठीक है, तो बेसिकली इसका कॉन्टेक्स्ट इसलिए ये क्वेश्चन क्यों सामने आया है क्योंकि एक मतलब प्ली थी, ठीक है, एक पिटिशन फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट में जहां ये कहा गया था कि जो इंडिया वाला नाम है, ठीक है, जो इंडिया कहा जाता है, इंडिया या भारत कहा जाता है, इसमें से इंडिया को हटा देना चाहिए, सिर्फ भारत कहना चाहिए। जस्ट बिकॉज इस पिटिशनर ने ये बोला कि इंडिया का जो नाम है वो एक ग्रीक वर्ड इंडिका से लिया गया है, ठीक है, ग्रीक वर्ड इंडिका से लिया गया है, ठीक है, और इसे यूज़ नहीं करना चाहिए बिकॉज ये जो इंडिका वर्ड है एक फॉरेन वर्ड है। ठीक है, इस पिटिशन में यहाँ बोला गया कि is a Greek term Indica. ठीक है, और उन्होंने ये कहा कि इसमें सिर्फ एक ही वर्ड होना चाहिए और वो होना चाहिए भारत। भारत इसलिए होना चाहिए क्योंकि जो फ्रीडम स्ट्रगल था वो ए, उसका स्लोगन ही यही था कि भारत माता की जय, और एक ही क्राय पे मतलब एक ही तर्ज पे हुआ था कि इस मतलब देश को या भारत भूमि को आज़ाद कराना है। ओके फ्रेंड्स, तो अब जो आर्टिकल वन है वो ये कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट करता है कि इंडिया डैट इज भारत, ठीक है, ये दोनों नाम है, India that is Bharat shall be the union of states, territory of India shall consist of the territories of the states, ठीक है, the union territories and any territory that may be acquired by India. Okay, तो यहाँ पे ये दोनों नाम मेंशन है, बट यहाँ पे इस पर्टिकुलर नाम को हटाने की बात कही जा रही है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि हम इसे मतलब स्ट्रेट फॉरवर्डली नहीं हटा सकते, बट हम एक सिस्टमैटिक मैनर में सेंट्रल गवर्नमेंट को इस पर बोलेंगे, इस पर वो विचार करें आने वाले समय में। इससे पहले भी एक बार 2016 में ऐसी पिटिशन फाइल हुई थी जहाँ जब उस समय के जो सीजेआई थे टी एस ठाकुर, उन्होंने मतलब इसे मतलब खारिज कर दिया गया था और ये कह दिया था it is the right of Indian citizen to choose between calling their nation either by the name of Bharat और बाय इंडिया। ओके, तो उस समय से खारिज कर दिया था, बट ये रिसेंटली फिर से ये सामने आया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है India must gird for sharp slow down, ठीक है, इन रिसेंट टाइम, ये किसके द्वारा कहा गया है, ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट किस पर्टिकुलर व्यक्ति ने कही है, ठीक है, इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number B, Arvind Subramanian. तो ये फॉर्मर चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं, ठीक है, स्टेट सॉरी सेंट्रल गवर्नमेंट के, या फिर आप अपने देश के भी कह सकते हैं। इन्होंने कहा है कि जो पूरा बजट है इस साल का उसको रिवाइव कर देना चाहिए, मतलब उस बजट को साइड करके एक नया बजट प्रस्तुत करना चाहिए, क्योंकि जो आने वाला समय है वो उतना मतलब ठीक नहीं है या उतना कूल नहीं है। ओके, और जो बजट के जो फिगर्स हैं अब वो फिगर्स किसी काम के नहीं हो गए, जस्ट बिकॉज कि इस पर्टिकुलर लॉकडाउन की वजह से या नब्बे दिन या अस्सी दिन का जो भी लॉकडाउन है, इस इस पर्टिकुलर की वजह से जो पूरी जो सिचुएशन है वो आने वाले डेढ़ दो सालों के लिए पूरा एक टर्न अराउंड हो गया है। ओके, तो यहाँ पे अब इस मतलब इस पर्टिकुलर फैक्ट से रिलाई करना चाहिए कि ये पर्टिकुलर बजट अब आने वाले समय में मतलब उतना कारगर सिद्ध नहीं हो सकता, जस्ट बिकॉज कि इसके जो आप कह सकते थे जो रिसिप्ट्स थे, जो एस्टिमेट्स थे और जो गवर्नमेंट अपनी अर्निंग शो कर रहा था और एक्सपेंडिचर शो कर रहा था, ये इन्होंने एक ड्रास्टिक हिट लिया है, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं एक बैक हिट लिया है, ठीक है, जहाँ पे जीडीपी भी उतना ग्रो नहीं करेगा और डिफरेंट सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी, चाहे वो कोर सेक्टर हो या फिर अलग अलग सेक्टर्स हो, वो भी मतलब इस पर हैम्पर कर रहे हैं इस पर्टिकुलर पाथ पे। तो इस पर्टिकुलर इस रिवाइवल को गवर्नमेंट के को सोचना चाहिए आने वाले समय, ये कहना है किसका, अरविंद सुब्रमण्यम का कहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली सेवरल इकोनॉमिस्ट सजेस्टेड, जो इकोनॉमिस्ट हैं भारत में या फिर दूर दराज मतलब किसी भी देश में जो भी भारतवासी हैं या फिर जितने बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, तो उन वो ये सजेस्ट कर रहे हैं कि आने वाले समय में गवर्नमेंट को कौन से रिवाइवल मेथड्स लेने चाहिए for the revival of the economy, Indian economy को रिवाइव करने के लिए कौन से मेथड्स लेने चाहिए, ठीक है। तो अपन आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है ऐसे कौन से मेथड्स को वो सजेस्ट कर रहे हैं, क्या वो कैश ट्रांसफर को सजेस्ट कर रहे हैं या फिर यूनिवर्सल फूड राशन, ठीक है, जो राशन कार्ड होते हैं तो अब बिना कार्ड के भी लोगों को फूड मिलना चाहिए, वो ये बात कह रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो option number C, both A and B. तो कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं, ये है गाय-, गायत्री घोष। ओके, तो इनका ये कहना है कि गवर्नमेंट को एक स्टिमुलस पैकेज और लॉन्च करना चाहिए जो कि 10 लाख करोड़ का होना चाहिए, ठीक है, जहां पे क्या होगा कि 80% ऑफ द हाउस होल्ड क्या होगा, उन्हें कैश ट्रांसफर मिलेगा, ठीक है। अब जैसे कि एक यूनिवर्सल फूड रेशन की बात कही जा रही है कि जितने भी माइग्रेंट्स लेबर हैं वो किसी भी राज्य में हो तो उन्हें अगर वो किसी भी पीडीएस शॉप में जाते हैं, ठीक है, तो उन्हें फूड मिलना चाहिए वहाँ से, उन्हें डिनाइल ऑफ फूड नहीं होना चाहिए, पहली चीज़ वो कह रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये हो रहा है, बोल रही हैं या ये बोलना चाह रहे हैं डिफरेंट इकोनॉमिस्ट कि जो डिमांड है, ठीक है, डिमांड सेक्टर ने हिट लिया है क्योंकि लोगों के पास पैसे नहीं है खर्च करने को, तो वो खर्च क्या करेंगे, क्योंकि डिमांड ही इतनी लो है तो सप्लाई साइड तो हिट करेगा ही। ओके, तो अब इस डिमांड को रिवाइव करना पड़ेगा या रिवाइवल ऑफ इकोनॉमी के लिए डिमांड बढ़ानी पड़ेगी, और डिमांड बढ़ाने के लिए लोगों के हाथ में पैसा होना चाहिए, डिस्पोजेबल इनकम होना चाहिए, ठीक है। अब ये डिस्पोजेबल इनकम कैसे आएगा, क्योंकि लोगों के पास जॉब्स तो है नहीं, अब जॉब्स है नहीं तो उनके पास पैसे नहीं होंगे। ओके, तो यहाँ पे वो ये बात कह रही हैं कि डायरेक्ट ट्रांसफर करिए या मतलब कुछ पैसे उनके हाथ पे दीजिए, ठीक है, ताकि वो इस पर्टिकुलर जो डिमांड है उसको बढ़ाएं और उससे जो इकोनॉमी है वो फिर से वापस अपने ट्रैक पे आए, ठीक है, for the revival of economy आने वाले कुछ समूह में, समय में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently UK offer to gives visas for millions of if for millions if China imposes national security law to which of the following, ठीक है। तो हाल ही में यूनाइटेड किंगडम की गवर्नमेंट या उनके प्राइम मिनिस्टर ने कहा है, बोरिस जॉनसन ने कहा है कि वो बहुत सारे वीज़ास देंगे, लगभग मिलियंस ऑफ वीज़ास देंगे किनको, उस देश के लोगों को, अगर चाइना ने वहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी लॉ इम्पोज किया। तो ये किसके लिए कह रहे हैं, ये पर्टिकुलरली कह रहे हैं हांगकांग के लिए। ओके, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है हांगकांग। अब कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं, तो कॉन्टेक्स्ट ये है कि ये जो हांगकांग की टेरिटरी है, ये पहले टेरिटरी थी किसकी, ब्रिटिशर्स की, यानी ब्रिटिश ऑक्यूपाइड टेरिटरी टेरिटरी थी। जिस प्रकार इंडिया भी ब्रिटिश टेरिटरी थी, ब्रिटिश ऑक्यूपाइड टेरिटरी थी, फिर वो इंडिया को छोड़ के चले गए थे और इंडिया मतलब आज़ाद हो गया था। उसी प्रकार हांगकांग भी थी। हांगकांग कब तक थी, 1997 तक थी, ठीक है।
1997 में क्या हुआ था, ब्रिटिशर्स ने इस पर्टिकुलर टेरिटरी को किसको दे दिया था, ये दे दिया था चाइना को, बट वहाँ पे कंडीशन रखी थी कि ये पर्टिकुलर टेरिटरी क्या रहेगी, इस मतलब ये अपने आप में फ्रीडम से रहेगी, इनके पास फ्रीडम होगा प्लस ऑटोनॉमी होगी, ठीक है, जो कि मतलब गारंटीड किया था किसने, चाइना ने। कब, जब उन्होंने हैंड ओवर किया था 1997 में फ्रॉम ब्रिटिश टू चाइना, ठीक है, जब चाइना को हैंड ओवर किया था ब्रिटिश ने अपनी इस टेरिटरी को, ठीक है। तो अब चाइना क्या कर रहा है, इसे कर्टेल करने की कोशिश कर रहा है, वहाँ पे डिफरेंट इम्पोजिशन लगा के, मिलिट्री भेज के, ठीक है, वहाँ के जो लोगों की वॉइसेज है उसको वो लेट डाउन कर रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में ब्रिटिश पीएम ने इस पर्टिकुलर वीज़ा को ऑफर किया है। Recently which of the following Indian became the president of CII, ठीक है, तो कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के हाल ही में कौन प्रेसिडेंट बने हैं, इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है। ये बेसिकली पर्सन इन न्यूज़ का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है उदय कोटक, जो कि सीईओ और एमडी हैं कोटक महिंद्रा बैंक के, उनको बनाया गया है इस पर्टिकुलर मतलब इन कॉन्फेडरेशन का प्रेसिडेंट आने वाले एक साल के लिए, ठीक है, 2020 से 2021 के लिए। और आपसे यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट किसे बनाया है, तो यहाँ पे जो संजीव बजाज हैं, ठीक है, बजाज फिनसर्व के जो ओनर हैं, ठीक है, या सीईओ एमडी कह सकते हैं आप, उन्हें यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है, किसका, सीआईआई का। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे हमारे क्वेश्चंस, तो आप अपने फीडबैक्स दे सकते हैं, ठीक है। फीडबैक से क्या होता है, काफ़ी मोटिवेशन मिलता है आने वाले वीडियोस को बनाने के लिए, और फीडबैक से ये भी हो सक होता है कि आप आगे इंप्रूव करेंगे, इंप्रूव करने के चांसेस बहुत रहते हैं। तो प्लीज़ अपने फीडबैक्स दीजिए, कमेंट्स दीजिए कि हम किस पर्टिकुलर सेक्शन में लैक कर रहे हैं या किसे हम इंप्रूव कर सकते हैं। Okay, so bye bye, take care till we meet in our next video. तब तक के लिए हमारे चैनल पे एक पॉलिटी सीरीज चल रही है, आप उसे भी फॉलो करिए, जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से डिज़ाइन किया गया है। So bye bye, take care, like कीजिए चैनल को, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर कीजिए।